उडिसा की इस पवित्र धर्ती पर मैं जन्ता के दर्सन करने आया हूँ भारती जन्ता पार्टी लोकसवा चुनाओं की तैयारी में जुटी हुई है आज मैं जगत सिंगपुर जाओंगा वहां हमारे बूथ के कारिकरताओं का संबेलन है और बूथ कारिकरताओं के संबेलन में भाग लेकर मैं कटक आऊंगा जहां लोकसवा चुनाओं के लिए संचालन समीती की बैठक हम करेंगे लोकसवा चुनाओं की हम तैयारी करेंगे बीट में मैं ब्रिक्षारोपन का कारिकम में भी भाग लूगा क्योंकि मैं रोज पेड़ लगाता हूँ कारिकरता के घर भी जाओंगा भोजन करूँगा और रास्ते में लोगों से गबसब भी करेंगे हमारे प्रधान मंतरी स्रीमान नरेंदर मोदी जी ने विक्सित भारत बनाने का संकल्प लिया है आजादी के अमरितकाल में एक बैभबसाली, गौरबसाली, संपन और संब्रिद्ध भारत का निर्मार प्रधान मंतरी स्रीमान नरेंदर मोदी जी के नेतरत में हो रहा है और इस पूरे लक्ष को पूरा करने के लिए फिर तीसरी बार मोधी सरकार बने इस काम में हम लगे हुएं चारों तरफ उत्साह का वातावरंड है उडिसा में दोनों चुनाओ एक साथ लोकसभा के चुनाओ भी और विधान सभा के चुनाओ भी अब यहां के मुखमंतरी स्रीमान नवीन पटनाईक जी अपनी सरकार को आउट सोर्स पर दे चुके हैं वे सरकार नहीं चलाते उनके अधिकारी सरकार चलाते हैं उनके बारे में तो ये कहवत सही होती है अजगर करेना चाकरी पंची करेना काम वो कभी सरकार चलाते ही नहीं और वे लगाम अधिकारियों ने पूरे उडिसा को भिष्टाचार के दलदल में फसादिया है यहां करपसन है बिना लिये दिये कुछ होता नहीं है माताएं बेहनें बेटियां यहां असुरक्षित है महलाओं पर अत्याचार के मामले में उडिसा को सीर्स इस्थान पर पहुंचा दिया गया है और केंद्र सरकार की योजनाओं का प्रधान मंत्री स्रीमान डरेंद्र मोदी जी ने उडिसा के विकास के लिए जो पैसा दिया है उन योजनाओं को ठीक ढंक से इंप्लिमेंट नहीं किया जा रहा है यहां तक के पैसा मोदी जी भेजते हैं और ठपा नभी इन बाबू लगा देते हैं योजनाओं पर री ब्रांडिंग का काम करके खुद के नाम को चमकाने की कौसिस करते हैं जनता इस सच को जान चुकी है और इसलिए मुझे पूरा विस्वास है लोग सभा के चुनाओं में पिछली बार भी हमने आठ सीटें प्राप्त की थी 86% से ज़ादा लोग आज प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को प्यार करते हैं उडिसा में चाहते हैं उनके साथ खड़े हैं मुझे लगता है कि भारी बहुमत से हम लोग सभा के चुनाओं भी जीतेंगे और विधान सभा में भी भारती जन्ता पार्टी बहुमत भारी बहुमत प्राप्त करके अपनी सरकार बनाएगी अब मुझे तो बड़ा गजब लगता है जो विग्यापन दे रहे हैं विग्यापन है के बल वो कहते हैं यह मर गया इसको लाब मिल गया पता चला वो जिन्दा है यह तो मैंने कहीं नहीं देखा उड़ी सही मैं देख रहा हूँ एसेच जी के बारे में के बल प्रिचार हो रहा है जिस बहन के बारे में कहा जाता कि इसको एसेच जी की योज़नाओं के कारण लाब मिला वो कहती है तो मेरा खुद का पैसा लगा है तो नवीन बाबू के अधिकारी के बल ब्राइंडिंग कर रहे हैं काम नहीं कर रहे है इसलिए कोई असर नहीं पड़ेगा धन्यबाद पूरी ताकस से भारती जनता पार्टी चुनाओं लड़ेगी और जीतेगी जयुद कि झाल नहीं कर रहे हैं कास्टो कि अभल रहे हैं कि क्म वींड़ेगे छोhtहार ऊँजकर मेरे ग शखरी बրपशबर बगड़ेग!